क्या virat kohli और इंडियन क्रिकेट टीम में सब ठीक चल रहा है? क्योंकि हाल ही में virat kohli ने इंडियन क्रिकेट टीम के फेमस सोशल मीडिया पेज को अनफॉलो कर दिया। और तो और पाकिस्तान के खिलाफ सेंचुरी लगाने के बाद भी और एशिया कप जीतने के बावजूद भी virat kohli ने कोई भी पोस्ट शेयर तक नहीं किया। कहीं हद से ज्यादा रेस्ट देने की वजह से विराट नाराज तो नहीं चल रहे, या फिर इसके पीछे की वजह कुछ और है? चलिए जानते हैं। देखिए, पिछले दो सालों में भारत ने अड़तालीस वनडे मैच खेले हैं, जिसमें से सिर्फ उनतीस मैचों में ही virat kohli को खिलाया गया है और उन्नीस मैचों में उन्हें रेस्ट दिया गया है। ये virat kohli की नाराजगी की एक वजह हो सकती है, क्योंकि उन्हें वनडे में मौके नहीं दिए जा रहे। पर कुछ लोगों का कहना है कि सचिन तेंदुलकर के उनचास शतक के रिकॉर्ड तोड़ने के बेहद करीब है, इसलिए मुंबई की लॉबी ये नहीं चाहती कि दिल्ली का विराट मुंबई के महान सचिन तेंदुलकर का रिकॉर्ड तोड़े। अब नाराजगी की वजह क्या है ये तो विराट ही जाने, लेकिन वर्ल्ड कप नजदीक है और हर एक खिलाड़ी को दिल्ली, मुंबई, गुजरात, पंजाब से खेलने के बजाय भारत देश के लिए खेलकर भारत को वर्ल्ड कप जितवाना होगा, क्योंकि देश आपसी सभी रंजिशों से कहीं ऊपर आता है। टी ट्वेंटी मैच में नेपाल के बल्लेबाजों ने रोहित शर्मा और युवराज सिंह जैसे दिग्गज बल्लेबाजों का रिकॉर्ड तोड़ते हुए मंगोलिया टीम का एशियन गेम्स में धुआं उड़ा दिया। साल दो हज़ार सात के वर्ल्ड कप में युवराज सिंह ने स्टुअर्ट ब्रोड को छह छक्के लगाकर बारह गेंदों में फास्टेस्ट फिफ्टी का रिकॉर्ड बनाया था। सोलह साल पुराने इस रिकॉर्ड को नेपाल के बल्लेबाज दीपेंद्र सिंह एरी ने भी छह गेंदों पर छह छक्के लगाकर महज नौ गेंदों में ही फिफ्टी बनाकर तोड़ दिया। यही नहीं, साल दो हज़ार सत्रह में श्रीलंका के खिलाफ खेलते हुए रोहित शर्मा ने पैंतीस गेंदों में शतक लगाकर टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में फास्टेस्ट सेंचुरी का रिकॉर्ड बनाया था। नेपाल के बल्लेबाज कुशल मल्ला ने सिर्फ चौंतीस गेंदों पर शतक ठोककर रोहित शर्मा का ये रिकॉर्ड भी अपने नाम कर लिया। साथ ही Nepal team T twenty international में आज तक का सबसे हाईएस्ट स्कोर यानी कि तीन सौ चौदह रन बनाने वाली और टी ट्वेंटी में एक इनिंग में सबसे ज्यादा यानी कि छब्बीस छक्के लगाने वाली पहली टीम बन गई है। नेपाल के इस रिकॉर्ड तोड़ परफॉर्मेंस को देखकर हम यही कहेंगे कि नेपाल क्रिकेट का भविष्य सुनहरा है। ऑस्ट्रेलिया को पहले और दूसरे वनडे में धूल चटाने के बाद अब भारतीय क्रिकेट टीम ने विश्व क्रिकेट में अपनी बादशाहत हासिल कर ली है। भारतीय टीम अब टेस्ट, वनडे और टी ट्वेंटी में नंबर वन टीम बन गई है। विश्व क्रिकेट के इतिहास में भारतीय टीम ऐसा कमाल करने वाली सिर्फ दूसरी टीम है। इससे पहले ऐसा कारनामा सिर्फ साउथ अफ्रीका टीम ने ही किया था। पर भारत के कमाल के प्रदर्शन से टीम के कोच राहुल द्रविड़ की मुश्किलें बढ़ गई हैं, क्योंकि टीम में जिसे खिला रहे हैं वो कमाल का प्रदर्शन कर रहा है। विराट, रोहित और शुभमन गिल तो फॉर्म में थे ही। श्रेयस अय्यर, के एल राहुल, सूर्य कुमार यादव और ईशान किशन भी शानदार खेल रहे हैं। इधर सिराज, बुमराह के साथ अब शमी और प्रसिद्ध कृष्णा भी शानदार गेंदबाजी कर रहे हैं। उधर स्पिन डिपार्टमेंट में कुलदीप के साथ अश्विन और जडेजा भी अपनी दावेदारी पेश कर रहे हैं। अब आने वाले वनडे वर्ल्ड कप में किसे खिलाएं और किसे बिठाएं, ये राहुल द्रविड़ के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा। पर आपको अगर टीम चुनने का मौका मिलता तो आपकी ड्रीम टीम कौन सी होती, कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा।
सन उन्नीस सौ चौवन में बानवे यात्रियों के साथ एक फ्लाइट जर्मनी से ब्राजील की तरफ उड़ान भरती है। अठारह घंटे का ही सफर था, लेकिन महीनों निकल गए, वो फ्लाइट कभी लैंड ही नहीं हुई। लोगों ने मान लिया था कि नीला आसमान उस फ्लाइट को निगल चुका है।
फाइलें बंद, सेंटियागो की फ्लाइट्स पूरी तरह से बंद कर दी गई। लेकिन उसके बाद जो हुआ आप लोगों को सुनना चाहिए। ठीक पैंतीस साल बाद सन उन्नीस सौ नवासी में वही फ्लाइट ब्राजील के एक एयरपोर्ट पे लैंड करती है। वहां की अथॉरिटीज ने पायलट से कांटेक्ट करने की कोशिश करी, लेकिन कोई जवाब ही नहीं मिला। उसके बाद वो लोग फ्लाइट पे चढ़े, लेकिन जो उन्होंने देखा वो हैरान कर देने वाला था। सिर्फ उन लोगों के कंकाल कुर्सी की पेटियों के साथ बंधे हुए थे। जब वो कॉकपिट की तरफ भागे तो पायलट के